Hello everyone, welcome to our YouTube channel medical field guidance. So guys, जैसा कि आप लोगों को पता है कि बोर्ड एग्ज़ाम्स हमारे POSTPONE हो गए हैं और अभी जो AIIMS BSc honours nursing and paramedical के एग्ज़ाम है 2021 सेशन के, ये हमारे जून में कंडक्ट होने हैं। तो बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन है कि AIIMS BSc honours nursing and paramedical के जो एग्ज़ाम हैं वो भी POSTPONE हो सकते हैं क्या? तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना।
सो गाइस, चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इम्पोर्टेंट चैप्टर्स जो कि आपको करने ही चाहिए, स्किप नहीं करने हैं, उनसे रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है।
अभी हमने फिज़िक्स में वेक्टर एंड बायोलॉजी में डाइजेस्टिव सिस्टम एंड ब्रीदिंग वाला चैप्टर कंप्लीट कर लिया है एंड केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल कंप्लीट हो गया है। अभी आपके पास अगर मान के चले कि POSTPONE नहीं होता है एग्ज़ाम, तो आपके पास सिक्सटी डेज़ हैं, आप अच्छे से कर सकते हो। जिसने अभी तक प्रिपरेशन बिल्कुल ही स्टार्ट नहीं की है, जो ज़ीरो पे है, वो एक काम करिए, सबसे पहले अपने जो चैप्टर आपके कॉन्सेप्ट्स आपके अच्छे से क्लियर हैं उनको अलग से मेंशन करिए एक पेज पे, एंड जो आपको टफ लगते हैं, डिफ़िकल्ट लगते हैं, जो कभी आपने पढ़े ही नहीं, उनको सेपरेट करिए एंड पहले वो चीज़ें कवर करिए जो आपकी अच्छी हैं, जिनमें आपका कॉन्फिडेंस और अच्छा हो सकता है। एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको हर चैप्टर के रिगार्डिंग चैनल पे अवेलेबल हो जाएंगे। अभी हमने कुछ ही चैप्टर कवर किए हैं, तो जिन्होंने ये वीडियोस नहीं देखी हैं जाके ज़रूर देखें। प्लेलिस्ट में AIIMS BSc honours nursing mock test ऐसे प्लेलिस्ट होगी, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो इन चीज़ों को। रही बात एग्ज़ाम POSTPONE की, तो गाइस देखो अभी हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि हमारा जो एग्ज़ाम है वो जून में है और जून में जो क्या सिचुएशन रहती है कोरोना की, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि जो एग्ज़ाम है वो POSTPONE हो या ना हो। तो अभी इसके रिगार्डिंग कोई भी ओपिनियन बनाना कि POSTPONE होगा, हम प्रिपरेशन बाद में कर लेंगे, तो वो गलत होगा। आप सोच के चलिए कि जून में ही एग्ज़ाम होगा और आपके पास सिर्फ सिक्सटी डेज़ है इसको कंप्लीट करने के, ठीक है। आपको ऐसे नहीं सोचना है कि एग्ज़ाम POSTPONE ही होगा। मे बी जून में जो सिचुएशन है वो सही रहे, कोरोना ना ज़्यादा फैले, तो इस वजह से आप लोगों को अच्छे से प्रिपेयर रखना है अपने आप को। इन दो महीनों में अच्छे से पढ़ लो, जो ज़ीरो पे है वो भी इस चीज़ को कर सकते हैं। एंड स्पेशली एक और बात मैं बोलना चाहूँगी, हिंदी मीडियम वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको क्वेश्चन फाइंड आउट करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है प्रैक्टिस के लिए। तो अब से मेरे चैनल पे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में क्वेश्चंस मिलेंगे, तो I think ये एक अच्छी बात होगी कि जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। सो गाइज़, इस वीडियो में मुझे आपको बस इतना ही बताना था कि मॉक टेस्ट के बारे में, POSTPONE के बारे में क्या रहेगा एंड जो भी आपके 45 या 60 डेज़ हैं उनमें आप कैसे चीज़ों को कवर करो। Thank you for watching this video guys.